बातचीत के सिलसिले को आइए आगे बढ़ाते हैं। आपसे जानना चाहेंगे कि 22 करोड़ की आबादी में ओलंपिक्स में एक भी मेडल नहीं आ पाया, क्या कमी है?
कमी सिर्फ प्रैक्टिस। प्रैक्टिस तो उन्होंने खैर अपनी अपनी ओर से पूरी की थी। हाँ। बाकी देशों के मुकाबले हम नहीं कर पाए, बहुत ही दुख की बात है। बहरहाल तीन आए, खुशी की बात है, उनको सम्मानित किया जा रहा है प्रधानमंत्री गृह में। बाकी अगले साल हम और उम्मीद करेंगे कि और अच्छा इस बार जैसे कि काफ़ी बार डोपिंग में टेस्ट पाए गए, नरसिंह यादव और मान कि एक काफ़ी पाए गए। काफ़ी दुख की बात है कि ये लोग।
आपको क्या लगता है कि कहाँ कमी रह गई, ओलंपिक्स में मेडल क्यों नहीं आए यूपी में?
कमी सिर्फ प्रैक्टिस में है जैसे बाहर देशों में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होती है उनसे हम लोग कंपैटिबल नहीं हो पाए और कंपेयर नहीं कर पाए उनसे ज़्यादा और कहीं ना कहीं कम कमी है सरकार में भी। कहीं कुछ कुछ ना कुछ है जैसे स्पोर्ट्स कॉलेजेस हैं स्पोर्ट्स कॉलेजेस में कुछ ना कुछ कमी होगी तभी एक प्लेयर उतना नहीं कर पाया जितना बाहर देशों में हो रही है।
मेरे हिसाब से हर बार सक्सेस ज़रूरी नहीं होती है, क्योंकि फेलियर जब तक हम नहीं फेस करेंगे तब तक सक्सेस के बारे में कैसे सोचेंगे? हम लोग हर हार से कुछ ना कुछ नया सीखते हैं। इस बार नहीं हुआ, ठीक है, हर बार ऐसा नहीं होता है। गवर्नमेंट अपनी तरफ से स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, वो पूरी हेल्प करती है। अब ये अलग बात है हमारे प्रैक्टिस में हल्की कमी रह गई, लेकिन अगली बार वो इम्प्रूव होगा।
एक्चुअली जैसे बात करें साक्षी मलिक ने उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया और पीवी सिंधु जी ने रजत मेडल। तो इस वजह से और लोगों को भी मेहनत करनी चाहिए और प्लस जो सरकार है हमारी यूपी सरकार है अखिलेश यादव जी हैं उनको भी उन खिलाड़ियों को सपोर्ट करना चाहिए और उनको आगे बढ़ने का प्रोत्साहन देना चाहिए।
एक्चुअली बेसिकली यहाँ पे एजुकेशन को लेके बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है, पर स्पोर्ट्स के लिए हम मतलब ध्यान नहीं देते हैं स्पोर्ट्स में। लाइक बाहर स्टेट्स में या बाहर कंट्रीज़ में एथलीट पे बाईस रुपये या नौ रुपये ऐसे खर्च किए जाते हैं पर एथलीट, और यहाँ पे तीन पैसे से भी कम खर्च किए जाते हैं पर एथलीट मतलब। और दूसरी चीज़ ये है कि मतलब यहाँ पे स्पोर्ट्स कॉलेजेस बहुत कम है। मतलब एजुकेशन पे अगर हम बात कर रहे हैं तो लिटरेसी रेट सिक्सटीन पॉइंट फाइव है और वुमेंस एजुकेशन बहुत अच्छी प्रोवाइड जॉब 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 के लिए भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आ रही है। पर मतलब अगर स्पोर्ट्स के लिए बात करें तो यहाँ पे स्पोर्ट्स के लिए मतलब महिलाओं के लिए कुछ भी नहीं है। बेसिकली अगर वो रेसलिंग में जा रही हैं तो उनके लिए कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं है कि यहाँ के यहाँ से रेसलिंग में उठे। हरियाणा में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लाइक उनके लिए अलग अलग चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं।
ये तो थी मौजूदा सरकार की बात, अब हम बात करेंगे आगामी चुनाव की। आने वाली सरकार से आपको कैसी उम्मीदें हैं?
उम्मीद यही है कि वो थोड़ी सी प्रोटेक्शन गर्ल की बढ़ाएँगे, स्पोर्ट्स में इन्वेंशन होगा, सॉरी इम्प्रूवमेंट होगा, अलग अलग चीज़ों में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट चाहिए लखनऊ में क्योंकि अभी भी बहुत पीछे है, इतना आगे नहीं है लखनऊ, यूपी हमारा पूरा। तो हमें इतनी इम्प्रूवमेंट चाहिए कि थोड़ी सी प्रोटेक्शन, मोर एम्प्लॉयमेंट, मोर लोगों की कल्चर को दिखाया जाए, हमारे फूड से रिलेटेड बहुत सारे कल्चर्स होते हैं, चीज़ों को थोड़ा डेवलप किया जाए, रोड्स अच्छी हो, जगह अच्छी हो और हमारी गोमती नदी अभी रिसेंटली साफ़ की गई है, that's was a good point. और बहुत सारी चीज़ें ऐसी और होनी हैं जो मैं उम्मीद करती हूँ कि और वो करेंगे।
वैसे तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बट आगे और अच्छा काम करने के लिए I think Lucknow में कंपनीज़ की बहुत ज़्यादा एजुकेशन की अगर बात की जाए तो कंपनीज़ की बहुत ज़्यादा कमी है। I think वो अगर हम करेंगे तो शायद बाहर ना जाना पड़े, हमें लखनऊ में ही बहुत सी कंपनीज़ आ जाएँगी तो सब यहीं पे I think बहुत ही ज़्यादा एजुकेशन सिस्टम अच्छा होगा, वो मैं चाहती हूँ।
आने वाली सरकार से आपको क्या उम्मीदें हैं?
यही कि प्रोटेक्शन गर्ल्स के लिए प्रोटेक्शन थोड़ी ज़्यादा हो और अलग अलग अच्छी और योजनाएँ बनाएँ वो लोग जो बेनिफिशियल हों लोगों के लिए। और इंफ्रास्ट्रक्चर तो सही हो रहा है लेकिन और भी जैसे अभी की सरकार और यूथ के बारे में सोच रही है तो और कुछ इम्प्लीमेंट हो।
मैम सबसे पहली बात तो जो आने वाली सरकार है वो कास्टिज़म के बेस पे चुनाव नहीं लड़े, जो रियल मुद्दे हैं उन पे वर्क करे, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, जो नीतियाँ इस सरकार ने बनाई है उसको कैंसिल ना करके उसके अच्छे पॉइंट्स लेके उसको आगे इम्प्रोवाइज़ करना। और यूपी में कोई पावर प्लांट बहुत ही कम है, जिससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा, स्पोर्ट्स कॉलेजेस का निर्माण करना, ऐसे ही कुछ।
कास्टिज्म की यहाँ बात हुई तो सियासी दल जो है वो जाति धर्म की राजनीति बहुत करते हैं। आइए जानते हैं कि युवाओं युवा जो है वो कितना इनको मानता है।
अ, मैं तो नहीं मानता। कास्टिज़म के ऊपर तो बिल्कुल चुनाव नहीं करना चाहिए और आने वाले चुनाव में मैं यही बिलीव करूँगा कि कास्टिज़म के बेस पे कोई चुनाव ना हो।
चुनाव के बीच में मतलब जाति का नाम लेकर के आना वो खाली उन लोगों का एक मुद्दा रहता है जिस पे वो लोग बहस कर सके। मेरे हिसाब से तो जब कोई भी अगर किसी को वोट देने जाता है तो ये नहीं देखता है कि हम वो मेरी जाति का है या फिर वो किसी और दूसरी जाति का है। बस ये देखता है कि हाँ वो इंसान किस तरीके से काम कर रहा है और उसका क्या रिज़ल्ट हम लोगों के सामने आ रहा है।
जाति के जाति के हिसाब से तो बिल्कुल भी जो है चुनाव नहीं करना चाहिए क्योंकि मेरे हिसाब से ये कोई बड़ा मुद्दा नहीं है। जात सबकी एक नहीं होती लेकिन हमें ऐसा सोचना चाहिए कि जो भी इंसान है वो एक समान है और जाति के उस पर चुनाव नहीं लड़ना चाहिए।
हाँ, जाति के बेसिस पे चुनाव लड़ने से अच्छा ये, ये आगे के डेवलपमेंट के लिए सोच के चुनाव लड़ें तो हमारे आने वाली सरकार हमारे लिए भी प्रॉफिटेबल होगी और उन्हें उनके भी आगे चल के वोट्स मिलेंगे।
जाति की बात की जाए ये तो बहुत बड़ा हम लोग का टॉपिक है कि इंडिया में कि हम लोग के जाति तो मुझे मुझे एक हिसाब से लगता है कि जाति के बेसिस पे कुछ भी नहीं होना चाहिए। वी आर ह्यूमन्स एंड हम लोग को हम लोग को इक्वल सबको मानना चाहिए। तो जाति के बेसिस में तो एकदम नहीं।
I think caste shouldn't be any uh, issue to for election, but I think uh, like uh, ये डिस्क्रिमिनेशन होगा एक तरीके से एंड I don't think कि इस हिसाब से इलेक्शन होना चाहिए।
I think जाति के बेसिस की बात जो कर रहे हैं लोग, आजकल हम लोग इतने एजुकेटेड हो चुके हैं कि जाति वाला जातिवाद तो ख़त्म ही हो चुका है मेरे ख्याल से। तो ये तो सर फालतू की बात है, जातिवाद पे जो सब लोग बोलते रहते हैं वो सब अगर अपने समझ पे है तो वो लोग अपना वोट दीजिए, नहीं देना है तो नहीं दीजिए।
आने वाली सरकार से आपको क्या उम्मीदें हैं एक शब्द में?
वो डेवलपमेंट और अच्छा करें।
तो ये थे हमारे साथ लखनऊ के युवा, जिन्होंने हमसे हर मुद्दे पर खुलकर चर्चा की। सियासी दल चाहे कुछ भी कहें, पार्टियाँ कुछ भी कहें, लेकिन हम तो यही कहेंगे, ये पब्लिक है, ये सब जानती है। नमस्कार।